कुछ बातें एसएम के बारे में आज काफ़ी मन में चल रही थी कुछ टाइम से, जिसके बारे में थोड़ा सा चर्चा ज़रूर होगी और इन बातों को थोड़ा बुरा ना लें, लेकिन इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। मैं काफ़ी टाइम से इस कंट्रोवर्सी के बारे में सोच रहा था और पैटर्न ढूँढने की कोशिश कर रहा था कि कि कुछ तो गड़बड़ है, भले ही आप लोगों को वो ना दिखे और आप लोग ना माने, लेकिन मैंने कहा चलो ठीक है, मैं बात कर लेता हूँ इसके बारे में एक बार। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं बताना चाहता हूँ, जो कुछ भी मैं कह रहा हूँ वो मेरा सत्य है, हो सकता है आपका सत्य ना हो, तो इसके ऊपर ज़्यादा ऐसा मत सोचें कि अरे ये क्या बात हो गई, ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, ये व्हाटएवर। मानना मानो, नहीं मानना मत मानो। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आप समझने की कोशिश करिए कि इनका जो पहली कंट्रोवर्सी हुई वहाँ से चालू करते हैं। प्रखर के साथ कंट्रोवर्सी नहीं हुई, श्वेताभ के साथ हुई। श्वेताभ कौन है? मोटिवेशनल स्पीकर है। नीचे जाके लिख दिया, मेरे से ज़्यादा वेदांता नहीं जानते हो, मेरे से ज़्यादा तुमने नहीं पढ़ रखा है। ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, प्रखर के साथ कंट्रोवर्सी हुई क्योंकि प्रखर भी ज्ञान देता है, नॉलेज बांटता है, प्रवचन देता है, तो वो दूसरी कंट्रोवर्सी हुई। वो भी एक तरीके का मोटिवेशनल स्पीकर है या फिर पब्लिक स्पीकर है, दोनों पब्लिक स्पीकर थे। तो वो पहला, ये दो पैटर्न हो गए कि पब्लिक स्पीकर के दो पैटर्न हो गए। पहला पैटर्न वो हुआ, दूसरा पैटर्न वो हुआ। अब तीसरा पैटर्न जो हुआ, जहाँ पे लड़ाई हुई भयानक वाली, वो हुई विवेक बिंद्रा से। वो भी एक पब्लिक स्पीकर थे। उससे पहले लड़ाई हुई, लड़ाई नहीं हुई, बहसबाजी हुई कैरी मिनाती से। और उससे पहले के वीडियोस में एक बार मेरी तरफ भी इशारा हुआ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मेरे वीडियोस बनाते हैं और बातें करते हैं, लेकिन इसका मैं थोड़ा सर्टन नहीं हूँ। पर एक वीडियो था कि आजकल तो हर कोई वीडियो बना रहा है मेरे मेरे खिलाफ, उसी वक्त मैं वीडियो भी बना रहा था, तो ये हुई। पांचवी जो लड़ाई हुई, जो कि आप लोगों को नहीं पता है, वो हुई थी आचार्य प्रशांत से। वो कहाँ हुई थी? वो उस आ, सेशन में हुई थी जो sandeep maheshwari ने आज तक अपलोड नहीं किया। उस सेशन में साफ साफ आचार्य प्रशांत का बात करते हुए कहा कि साउंड ऑफ साइलेंस को बुरा बोल दिया। छठी लड़ाई हुई, छठा जो पैटर्न था वो आपको समझना पड़ेगा कि नाम के पहले अचार लगा हुआ है, किसका? आचार्य प्रशांत, ये डायलॉग था। नाम के पहले अचार लगा हुआ है, नाम के एंड में गुरु लगा हुआ है, यानी sadhguru. ये भी कंपटीशन में थे, ये spirtuality के कंपटीशन में थे।
बिंद्रा बिजनेस मास्टरी सीरीज के कंपटीशन में थे और मोटिवेशनल में कंपटीशन में थे। श्वेताभ और प्रवचन दोनों ही कंपटीशन में थे। किसमें? मोटिवेशनल स्पीकिंग में। और आचार्य प्रशांत के साथ जो कंट्रोवर्सी नहीं अभी रिलीज हुई वो भी इसी वजह से थी, क्योंकि मैं spirtuality पढ़ा रहा हूं तो ये लोग क्यों, कौन होते हैं पढ़ाने वाले, पढ़, कौन क्यों पढ़ा रहे, पढ़ाया जा रहा है, या साउंड ऑफ साइलेंस के खिलाफ बुरा क्यों बोल दिया, या नीचे लिख के आ रहा, नंबर लिख के आ रहा है कि यहाँ कॉल करो वहाँ कॉल करो, और spirtuality से लोग पैसा कमाते हैं। तो ये कुछ सात आठ पिन पॉइंट्स हैं जिनको समझने की हमें कोशिश करनी है। इन पिन पॉइंट्स के बेसिस पे मैं आपसे लिखवा के मेरे से लिख लो कि अगर मेरा चैनल ग्रो होता है और उनके नज़र में ये बात आती है कि मैं बोल रहा हूँ कि paarth singh ने ऐसा कह दिया कि भैया आत्मरस रिलीज करो, आत्मज्ञान से क्या होता है, है ना, तब होगी बहसबाजी भयानक लेवल पे। ये मैं प्रिडिक्शन दे रहा हूँ आपको आगे चल के, क्योंकि आप समझ नहीं रहे हैं इसको। ये एक बहुत ही सीरियस मुद्दा है और आप लोग जिस डायरेक्शन में जा रहे हो, जो सोच रहे हो ना कि, कि ये जो एमएलएम की आड़ में, विवेक बिंद्रा के फ्रॉड की आड़ में जो वो एक्सप्रेस कर रहे हैं, वो तुम लोग नहीं पकड़ पा रहे हो अभी। वो मैं आपको बता रहा हूँ क्या है चक्कर, और इसको आप गलत नहीं कह सकते। लड़ाई उसी से क्यों हो रही है जो कंपटीशन में है? सिंपल सा सवाल है, लड़ाई उसी से क्यों हो रही है? आप देखो, गंगवर से लड़ाई हुई, प्रवचन से लड़ाई हुई, इनसे लड़ाई हुई, उनसे लड़ाई हुई, सब कंपटीशन में। प्रशांत से नाम के पहले गुरु लगा रखा है, नाम के एंड में नाम के पहले आचार लगा रखा है। आप पैटर्न अगर देखोगे पूरा का पूरा तो क्या पैटर्न बन रहा है, ये हो रहा है। उसके बाद क्या हुआ, दो तीन चीज़ें और। 2020 के बाद मैं depression में था, तुम लोग तो जानते ही नहीं हो मैं depression में था, मैंने कितना कुछ झेला है। और उसके बाद थोड़े दिन बाद कह दिया depression गट की वजह से हुआ था। अरे हलवा है क्या, बेवकूफ़ समझ रखा है क्या, गट की वजह से depression होता है किसी को इतना भयंकर? ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि वो मिनाती के वीडियो में उन्होंने किसी ने किसी ने कोई प्रवोक नहीं हुआ ना, ना sadhguru भी प्रवोक हुए थे उसमें, उस वीडियो में, क्योंकि उसने sadhguru के खिलाफ भी बोला था, ये प्रवोक हो गए। ठीक है। तो कोई कुछ बोले ना, कोई अगेंस्ट में वीडियो ना बनाए, तो इसीलिए मैंने आपसे कंट्रोवर्सी में डाल लिखा था कि जो ये हैं, क्या बोलते हैं, आचार्य प्रशांत, इनसे जो बेसिकली इनके साथ इनकी जो कंट्रोवर्सी है वो होने वाली है। एक बार ये ठंडा होगा फिर वो कंट्रोवर्सी चालू होगी। अब प्रशांत ने अगर रिप्लाई किया तो ठीक है, नहीं किया तो नहीं ठीक है।
अब सवाल ये आता है कि हो क्या रहा है। sandeep maheshwari के स्वभाव में बदलाव आया है। अगर आप एक सेशन है उनका, वो सेशन देखें, उनमें उनके चेहरे की आ, बात देखेंगे, गेम ऑफ लाइफ करके सेशन है उनका, या फिर आप इमोशनल जो बैठे वाले सेशन आते थे उनके पहले बीच में, फिर उन्होंने वेन्यू चेंज कर दिया, खड़े होने वाले आने लगे, फिर वापस बैठ गए चेयर पे वो, पर पहले बैठे वाले सेशन आते थे उनके, उनमें उनका चेहरा देखना, उनके अंदर ढिलाव था, ढीलापन था, एक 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 बच्चापन था, एक एक खुशी थी, एक चीज़ों को सहने की ताकत थी। कोई कुछ बोलता था तो वो गुस्सा नहीं होते थे इतनी जल्दी। अभी तो हम बात बात पे गुस्सा गुस्सा आता है और बहुत ज़्यादा एरोगेंस आता है। एरोगेंस किस बात का कि मैंने वेदांता कर लिया, मैंने ये कर लिया, मैंने वो कर लिया। अरे भैया, आपने कर लिया सही है, लेकिन आपने सब कुछ नहीं किया है। आपने कर लिया है सही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सत्य से सत्य पे ही हैं, आप कई चीज़ों में झूठ पे भी हैं, असत्य पे भी हैं। तो ये भी समझना ज़रूरी होगा कि आपने कर लिया है और आपकी वजह से बहुत लोगों के अंदर जीवन में चेंजेस आए हैं, इंक्लूडिंग मी। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप छः साल पहले जैसे थे, अब अगर आप जैसे भी बन जाओ आदमी उसको आपको एक्सेप्ट कर। ये तो पब्लिक अभी साथ दे रही है क्योंकि एक रीज़न मिल गया है जेन्युइन। लेकिन जिस दिन और जिस क्योंकि जिस दिन मूड ख़राब होगा, जिस दिन ऐसा ऐसा एक टाइम आएगा जहाँ पे ये ऐसे बड़े फ्रॉड के आड़ में अपना गुस्सा नहीं निकाल पाएंगे। एक के बाद एक वीडियो बनाते जा रहे हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक। मतलब पर्सनल उनके से कोई, उनसे कोई दुश्मनी भी नहीं थी। और एम एल एम हैक्स हो रहे हैं, मैं समझता हूँ एम एल एम फ्रॉड्स हो रहे हैं, उसको एक आगाह करना था, वो सब करना था। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि एक के बाद एक वीडियो। अब देखो उन्होंने मना कर दिया कोर्ट में कि भैया वीडियो नहीं बनाना है, तो अब इनडायरेक्टली वीडियो बना रहे हैं उनके खिलाफ, वीडियो बनाए जा रहे हैं, खट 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 खट। एक वीडियो आया, वहाँ पे उन्होंने बताया, अब आया तो अब बता रहे हैं। अपने आप को अब इस बीच में सफाई दे रहे थे कि लड़ना ही पड़ता है, लड़ाई करनी ही पड़ती है। अरे ठीक है, हम समझ गए ना, अब आगे बढ़ो। बिजनेस मास्टरी सीरीज कंटिन्यू क्यों नहीं हो रही है, मुझे तो यही नहीं समझ में आ रहा। बोर हो गए भाई, इनके पास टॉपिक था नहीं, टॉपिक इनके पास था नहीं, तो इन्होंने अभी नए टॉपिक उठाया, इसमें ऑडियंस आने लगी। बीच में इन्होंने एक कम्युनिटी टैब भी डाला था, कम्युनिटी पोस्ट भी डाला था कि बिजनेस मास्टरी सीरीज से उनके लिए नहीं है जो बिजनेस करना चाहते हैं, बिजनेस मास्टरी सीरीज सबके लिए है जो अपना Mind को ग्रो करना चाहते हैं, थॉट प्रोसेस। वो कम्युनिटी पोस्ट उन्होंने डाला था। वो कम्युनिटी पोस्ट क्यों डाला गया मुझे बताइए आप? क्योंकि उनको अफेक्ट कर रहा था कि व्यूज़ नहीं आ रहे हैं।
और जब भी व्यूज़ ड्रॉप होते हैं वो हमेशा एक स्टंट मारते हैं। जैसे बीच में व्यूज़ ड्रॉप हुए थे तो उन्होंने सीधा अनाउंस कर दिया, मैं यूट्यूबर्स को सारे बुलाना चाहता हूँ, आओ मेरे शोज़ पे आओ, और वो भी एक अच्छा हिट हो गया। तो ऐसे धीरे धीरे व्यूज़ ड्रॉप होते हैं, एकदम से फिर उठ जाता है, फिर कुछ ना होता फिर उठ जाता है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ व्यूज़ के लिए किया, मैं बस बता रहा हूँ कि एक पैटर्न पकड़ में आ रहा है, एक ये भी साइड में है, साइड में और भी चीज़ें चल रही हैं, ये मत सोचो सिर्फ वही चीज़ चल रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसीलिए किया है, व्यूज़ के लिए किया है या यही एजेंडा है। एजेंडा एमएलएम हैक का ही है, लेकिन साइड में और भी चीज़ें चल रही हैं। ये मत सोचो साइड में उनके दिमाग में और चीज़ें चल रही हैं, साइड में एरोगेंस है, साइड में गुस्सा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनके खिलाफ चल, उनके अंदर चल रही हैं। आपको क्या लगता है जब मैं वीडियो बनाऊंगा और जब ये मेरे को रिप्लाई देंगे तो पता है क्या होगा उन्हें, क्या क्या होने वाला है कि कुछ ऐसा तर्क देंगे जो तर्क हो सकता है कि उनको लगेगा कि हम नहीं बता उसका रिप्लाई कर पाएंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर वो उसी टॉपिक पे रहे तो मैं ऐसे तर्क दे सकता हूं कि वो उनकी बोलती बंद हो सकती है। लेकिन ये जो कहावत है ना कि ये जो बात है कि आप पैसे मोनिटाइज करो spirtuality को, हम कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि आपका इंटेंशन अच्छा है तो आप कर सकते हो, या नंबर वन। नंबर टू, या फिर आपने क्या बोलते हैं, आ, मेरे वीडियो के खिलाफ आप कुछ भी बोलो, जैसे sandeep maheshwari कहते हैं मेरे वीडियो के आप खिलाफ क्रिटिसाइज वीडियो बना सकते हो, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। ये उनको उसमें भी फ़र्क पड़ता है, उनको उसमें भी फ़र्क पड़ता है कि भाई तुमने बना कैसे दिया, किसी भी चीज़ के खिलाफ, मतलब बोलना ही नहीं, खिलाफ मत बोलो, कुछ भी मत बोलो, एंटी वीडियो मत बनाओ, कुछ भी मत बनाओ, कुछ बोलो ही मत। ये चक्कर है। sandeep maheshwari ये चाहते हैं कि सब कुछ मेरे हिसाब से हो और सब कुछ बढ़िया चलता रहे और सब कुछ मामला सही चलता रहे, कोई मेरे को पॉइंट ही ना करे, कोई मेरे ऊपर उंगली ना उठाए, कोई मेरे को कुछ बोले ना, मेरे टॉपिक्स का विरोध ना करे, जो भी मैंने बात कर दी वही बात सत्य है। अभी बीच में बोल रहे थे कि spirtuality में जाने से कुछ नहीं होता, एक शॉर्ट वायरल हुआ उनका, spirtuality में जाने से कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, इसमें कुछ नहीं होता, आखिरी में कुछ नहीं मिलता है, कुछ बदलता ही नहीं है। नीचे कई लोगों ने उनको बैश किया, उनका ऐसा कुछ नहीं, झूठ बोल रहे हो, क्योंकि भाई spirtuality में जाने से कुछ नहीं होता। तो मेरे स्टूडेंट्स हैं इतने सारे, उनके अंदर चेंजेस आए, मेरे लाइफ में इतने चेंजेस आए हैं, तो आदमी करेगा ही क्यों? सत्य को जान के करना क्या है? प्रॉब्लम इनके साथ पता है क्या है? सत्य को जान के बैठे हुए हैं, सरगम साधना करी नहीं, साधना करी नहीं, दिमाग में केमिकल नहीं है, आत्मरस है नहीं। अब आ रहा गुस्सा, क्योंकि भाई दिमाग को ज्ञान से क्या मतलब, दिमाग को भगवत गीता से क्या मतलब, दिमाग को उससे क्या मतलब, वेदांता से क्या मतलब, मन को इससे थोड़ी मतलब है कि तुम्हें कितना आता है। भाई सबसे ज्यादा तो पंडितों को आता है, सबसे ज्यादा ब्राह्मणों को आता है, जो लोग मंदिरों में बैठ के चैंटिंग्स करते हैं, सबसे ज्यादा तो उनका आता है। तो क्या वो खुश हैं? क्या उनका मन खुश हो जाता है? क्या अपने अंदर झांक के देख सकते हो तुम लोग? नहीं देख सकते।
अगर अपने अंदर झांक के देखोगे तो हजार भगवत गीता भी पढ़ लोगे, हजार बार भी पढ़ लोगे तो भी समझ नहीं आने वाला कुछ। तो चक्कर ये हो गया इनके साथ, इनके साथ चक्कर क्या हो गया, ये हो गया। अब कृष्णमूर्ति के साथ क्या चक्कर हुआ ये भी सुन लो। कृष्णमूर्ति बोलते ऑब्जर्व करते रहो, ऑब्जर्व करते रहो, क्वेश्चन करते रहो, ऑब्जर्व करते रहो, क्वेश्चन करते रहो, ऑब्जर्व करते रहो, क्वेश्चन करते रहो, मेडिटेशन मत करना, मेडिटेशन मत करना, मेडिटेशन मत करना। और खुद उस इंसान ने पंद्रह साल मेडिटेशन किया। शुरू में पंद्रह बीस साल उस आदमी ने मेडिटेशन किया। हीलर थे वो, उनके अंदर रेकी की पावर्स थी उनके पास, ठीक है, हाथ रख देते तो चीजें सही हो जाती थी। खुद किया, उसका जब पढ़ाने चले तो पढ़ा नहीं पाए सही से। मतलब पता उनको सब कुछ था, लेकिन भाई अब आप मान लीजिए, भाई देखिए, अब आप उधर से कहीं से आ रहे हो, मैं कहूंगा शुरू में आपके, शुरू में घास और आपको कीचड़ मिलेगा वहां पे। तो आप इंडिया से अमेरिका जा रहे हो बाइक पे मान लो, और मैं अमेरिका में बैठा हूं, आप आ रहे हो इंडिया से। कहां से आ रहे हो? इंडिया में केरला से आ रहे हो बाइक से। और मैं बोल दूंगा केरला में शुरू में आपका ये मिलेगा कि कीड़ा कीड़ा करकट। तो क्या होगा कि कीचड़ और जो घास वास मिलेगी, जब आप वहां से चलते हुए आओगे तो मुझे आइडियली बताना चाहिए ना आपको ये मिलेगा, अब ये मिलेगा, अब ये मिलेगा, अब ये मिलेगा। तो मुझे भी वही मिला था, लेकिन जर्नी इतनी बड़ी हो गई मैं भूल गया कि बिगिनर के साथ क्या होता है, और मैं एडवांस लेवल की बातें बिगिनर से करने लगा। यानी सेल्फ नॉलेज तब आता है जब साधना हो जाती है। इन सब ने साधना कर रखी है, संदीप ने करी, कृष्णमूर्ति ने करी, सबने साधना कर रखी पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल। मतलब संदीप ने तो पाँच पाँच दस साल करी। तो चक्कर क्या है कि जब आप बिगिनर को टीचिंग कर रहे हो, टीचिंग बिगिनर को पढ़ा रहे हो, कोई नया आदमी आ रहा है, और मैं भी सात आठ साल से जब मैं इसमें था, पिछले सात आठ साल से मैं हूँ इसमें, तो मैंने भी ये ऑन एंड ऑफ मेडिटेशन कर करके बार बार देखा कि एक्चुअली नॉलेज से कुछ नहीं होता है। अल्टीमेटली आपका दिमाग पे, दिमाग आपके इंद्रियों पे, इंद्रियों तले ले जाएगा। तो चक्कर क्या है कि मुझे बात करनी है, मुझे अपना नॉलेज शेयर करनी है, ये सब आपके अंदर एक टेंडेंसीज हैं, आदतें हैं और एडिक्शंस हैं कि मुझे नॉलेज शेयर करनी है, मुझे सेशंस करना है। उससे आपको सटाइटी मिलेगी, जैसे मुझे म्यूज़िक करने में मिलती है या कुछ एक कोई प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो उसमें करने मिलती है, लेकिन अल्टीमेट सटाइटी आपको साधना से मिलेगी, वो आपको मिल नहीं रही। क्यों? और आपने जो बंदे आ रहे हैं spirtuality में, उनमें उनमें आपने बोल दिया सेल्फ नॉलेज केवल जरूरी है। अरे सेल्फ नॉलेज को समझने के लिए एक बहुत ज़्यादा शांत और ठहराव वाला मन चाहिए।
आप किसी से भी यहाँ तो अटेंशन स्पैन है नहीं, लोग का पंद्रह पंद्रह बीस बीस सेकंड का अटेंशन स्पैन है, क्या बात कर रहे हो। तो टीचिंग मेथड में क्वेश्चनिंग है, क्वेश्चन मार्क है, टीचिंग मेथड क्वेश्चनेबल है इन लोगों का। कृष्णमूर्ति का टीचिंग मेथड क्वेश्चनेबल है, उनकी जो वो है ना पढ़ाई, जो जिस तरीके को बातें करते हैं वो सब कुछ सही है, लेकिन जहां वो ये कहते हैं मेडिटेशन से कुछ नहीं होता, वहां उन्होंने डिस्कार्ड कर दिया। क्यों? क्योंकि चक्कर क्या है ना, आप कितना भी मेडिटेशन छोड़ के देख लो, आप सात आठ साल छोड़ोगे, आप देखोगे, आप कहोगे आपका दिमाग वापस आपको खाने लगेगा अंदर ही अंदर। ये करके देखना पड़ेगा आपको खुद। तो अल्टीमेटली Mind को ज्ञान से मतलब नहीं है, Mind को उसी से मतलब है, रस से मतलब है। और कई लोग ये भी मिस्टेक करते हैं कि रस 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 करते रहते हैं और ज्ञान नहीं लेते। तो ज्ञान से भी कुछ, रस से भी कुछ नहीं होगा और ज्ञान से भी कुछ नहीं होगा। दोनों पति पत्नी एक साथ आएंगे, रस और ज्ञान दोनों, ज्ञान और रस दोनों एक साथ आएंगे। और अगर कहीं ये सोच लिया सिर्फ रस ले रहे हो तो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ज्ञान से इंटेलेक्चुअल सफरिंग पे अटैक होता है, यानी सफरिंग बाय डिजायर, यानी सफरिंग इच्छाओं की सफरिंग, यानी ब्रेकअप हो गया, लड़की नहीं है जिंदगी में, सच्चा प्यार और जॉब चली गई, ये सब जो सफरिंग्स हैं ये सब डिजायर से आ रही हैं आपकी कि मुझे ट्रैवल करना है, मुझे ट्रैवल करने का, यूपीएससी क्रैक करना था, आज तक नहीं हुआ। अब अगर किसी को यूपीएससी क्रैक करना है और आज तक नहीं हुआ तो वो यूपीएससी कैसे क्रैक करेगा और कैसे समझेगा? अगर मैं उसको ये दिखा दूं कि UPSC end of the world नहीं है, ये यूपीएससी एक कॉमेडी है जो हो रही है संसार में, एक और रियलिटी है जहां पे वो ज़्यादा बड़ी रियलिटी, ये एक फिक्शन है, काल्पनिक दुनिया है ये। तो अगर वो ये समझ जाए, वास्तविक जीवन समझ जाए, वास्तविक जीवन का जो, इसलिए मौत जल्दी से समझा देती है, मृत्यु एकदम से तमाचा, मृत्यु का तमाचा बोलते हैं इसको। किसी के आसपास पड़ोसी में मृत्यु होती है, किसी सेलिब्रिटी की मृत्यु होती है, तो उसमें आदमी को एकदम से झटका लगता है, ये क्या हो रहा है, अरे कुछ हो नहीं रहा घोंचू, तुम काल्पनिक जीवन से थोड़ी देर, देर के लिए वास्तविक जीवन में आ गए हो। तुम्हारा जो जीवन चलता है, हर आदमी कल्पना में जी रहा है, काल्पनिक, यूट्यूब ग्रो करना है, ये ग्रो करना है, वही जिंदगी, यूपीएससी, यूपीएससी एस्पिरेंट हूँ, पढ़ाई कर लूँ, जल्दी से क्रैक कर लूँ, बर्तन धुल लूँ, कपड़े धुल लूँ, फिर आगे चल के आईएएस बन जाऊंगा, सब कुछ सही हो जाएगा। अरे घोंचू, उससे कुछ नहीं होने वाला। ये सब छोटी मोटी काल्पनिक जीवन है, ये सब बकवास है, ये सब मर गए तो क्या होगा? नहीं, आईएएस आईपीएस बन गए, मर गए तो क्या होगा? एक्सीडेंट हो गया तो क्या होगा? तो फायदा क्या है ये सब चीजें करने का? कोई फायदा नहीं है। इसका मतलब ये भी नहीं कि नहीं करना है, अब करते रहो, लेकिन अंदर ही अंदर आपका मन जो है उसको आप फाउंडेशन क्या दे रहे हो? यूपीएससी। मतलब आप ये कह रहे हो कि यूपीएससी जीवन है, आईएएस आईपीएस बनना जीवन है, आईएएस अफसर बनना जीवन है, बस खत्म जिंदगी वहीं से। क्यों? फाउंडेशन ही तुम्हारी खराब है।
तो तुम्हारी जब फाउंडेशन एकदम घटिया है और एकदम लौझड़ फाउंडेशन है तुम्हारी, तो अब क्या करोगे? जैसे ही वो हटा, अब पकड़ने के लिए है नहीं, टिकने के लिए है नहीं। अभी मेरे पास कमेंट आया कि आप भी तो ऐसे तो एडिक्ट हो रहे हो साधना के और आत्मज्ञान के। अरे घोचू, पकड़ने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए भैया। मनुष्य हो तुम, कभी ये मत सोच लेना कि अकेले इंडिपेंडेंट हो सकते हो, स्वतंत्र नहीं हो सकता मनुष्य। देखिए मैं आपको एक कॉन्टेक्स्ट समझाता हूं। आप ये समझ लीजिए कि एक दलदल है और दलदल में आप अंदर तक फंसे हुए हो, उससे मुंह आपका बाहर है। तो पूरा डूबने के लिए, पूरा ना डूबने के लिए, अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा मुंह बाहर रहे, ऑक्सीजन आती रहे, आपको एक सहारे की जरूरत है जो दलदल का ना हो। मतलब क्या? ये दलदल संसार है। तो अगर दलदल से कुछ निकालते हैं, लेट से कि कोई पकड़ने वाली चीज निकालते हैं या हाथ हाथ बनाते हैं, हवा हवा में एक हाथ है, एक हवा में हाथ है, उस हाथ को अगर आप पकड़ लो तो दलदल जो है बेसिकली उसमें आप डूबोगे नहीं। लेकिन सोचो वो हाथ अगर दलदल से बना हो, यानी दलदल के मटेरियल से बना हो, तो जैसे आप हाथ को पकड़ोगे थोड़ी देर तक तो वो टिकेगा, लेकिन वो जैसे मिट्टी है तो वापस नीचे आ जाएगा आपके साथ। तो हाथ भी आ गया आपका, हवा में उड़ रहा था हाथ एक, वो भी आ गया और आप तो मर ही गए। तो सपोर्ट दलदल के बाहर किसी को देना है, जो दलदल के बाहर कोई खड़ा हुआ है वो देगा ना सपोर्ट। जब वो सपोर्ट देगा, रस्सी फेंकेगा या अपना हाथ फेंकेगा या कुछ क्रेन when लटा लटकाएगा, जो दलदल के बाहर का मटेरियल होगा वही तो आपको बचा पाएगा कि दलदल का मटेरियल बचा पाएगा आपको। तो प्रॉब्लम क्या है कि लोग कह रहे हैं कि ये I S I P S और ये और ये शाहरुख खान बन जाओ और ये फेम नेम और ये प्यार और मोहब्बत और ये दौलत, ये शोहरत और ये सब कुछ, ये पत्नी और ये बच्चे, माँ बाप, ये सब दलदल के हिस्से हैं। और जो वास्तविक हाथ है वो परमात्मा का हाथ है, वो बाहर रहता है, वो सबके लिए रहता है, लेकिन कोई पकड़ता नहीं है, सब दलदल के हाथ पकड़ते हैं। मतलब दलदल के मटेरियल से हाथ बना के उसी को पकड़ रहे हैं, सोच रहे हैं हम टिके हुए हैं, और टिके हुए के कुछ नहीं हुए और डूब जाएंगे, क्योंकि हाथ पकड़ेंगे टूटेगा, नीचे गिरेगा। लेकिन हाथ अगर परमात्मा का है तो एक हाथ आप परमात्मा का पकड़ लो और फिर आप दलदल में ही रहो तो आप कभी डूबोगे नहीं। तो बुनियाद का मतलब यही है कि एक बुनियाद तो होनी चाहिए भैया। कुछ खो रहे हो, इतना कुछ खो रहे हो, इतना कुछ छोड़ रहे हो, इतना कुछ त्याग रहे हो, अपनी बीवी बच्चे, अपना ड्रीम्स और ये सब अगर छोड़ना है इन सबको, तो कहीं ना कहीं कुछ पकड़ने के लिए होना भी तो चाहिए। तो लोगों ने बोला पकड़ने, ऐसा नहीं है पकड़ने के लिए कुछ, पकड़ने के लिए चाहिए भैया कुछ ना कुछ, ये मत सोचो। तो एडिक्शन किस चीज़ का पालो, रस का पालो ना। तो चक्कर ये है। तो अब सवाल ये आता है कि क्या सब माँ बाप और सबको छोड़ के भाग जाएं? नहीं, दलदल में पूरा शरीर धंसा रहेगा, लेकिन दलदल में मुंह और हाथ बाहर रहेगा, और एक हाथ जो है आपका वो भी धंसा रहेगा, लेकिन एक हाथ बाहर रहेगा। जो हाथ बाहर रहेगा वो परमात्मा का हाथ पकड़ा रहेगा। मतलब क्या, संसार में रहते हुए, संसार में मजे मारते हुए, संसार में वो सब काम करते हुए, संसार को एक अर्थहीन मात्र मान के संसार के साथ खेलते रहो, मतलब कॉमेडी डालते रहो। ये कॉमेडी है, चल रहा है इसे, सीरियस मत हो किसी चीज को लेके। तो अब इनके साथ क्या हुआ, इनको सब समझ में आया, संदीप जी को सब समझ में आ चुका है ये सब पूरा, मुझे बताने की जरूरत नहीं। चक्कर क्या हुआ कि मन हावी हो गया। मन कह रहा हमसे मतलब ही नहीं है, माँ तुम्हारी माँ की ऐसी की तो मतलब <laughs> मतलब भाड़ में जाओ, कोई मतलब नहीं, हमें कोई मतलब नहीं किसी भी चीज से। तो मन उनका हावी हो गया। अब अब ये ऐसी ऐसी चीजें कर रहे हैं, मतलब 2020 से पहले जो संदीप था वो अलग संदीप है, वो खत्म हो चुका है। और 2020 के बाद जो sandeep maheshwari है वो पता नहीं क्या हो गया उसको, समझ ही नहीं आ रहा। और कोई कुछ भी बोले, अभी कोई भी वीडियो बनाओ, कुछ भी अगेंस्ट में बोले, तुरंत पटाख से रिप्लाई आएगा कि हमारे ऊपर तुमने वीडियो बना दी, हम भी तुम्हारे ऊपर वीडियो बनाएंगे, या हम तुम्हें हम बुरा मानेंगे। वो मानते हैं भैया, मैं जानता हूं कि वो मानते हैं, तुम लोग भले मानो ना मानो। उनके ऊपर कोई कुछ ना बात करे, उनकी पढ़ाई लिखाई जो उन्होंने करवाई है उस पर कोई क्वेश्चन ना करे, उनके ऊपर कोई कुछ बात ना करे, बस यही है चक्कर, और कोई चक्कर नहीं है। तो ये प्रॉब्लम, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इससे इससे बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती मेरे हिसाब से, इससे बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पूरा पैटर्न आप ध्यान से अगर देखोगे तो वीडियो वो जो आ रही थी बिजनेस मास्टरी सीरीज वो खत्म हो चुकी है। अब स्कैम की लास्ट वीडियो शायद आई थी, अब अब भी अगर कोई स्कैम की वीडियो आती है तो अब तो शायद मतलब आप तो समझना ही चाहिए आपको, पर अब देखो कौन सी वीडियो आती, क्या आती, कोई समझ नहीं आ रहा। बट मुझे तो लगता है कि जब उन्होंने बोला कि मैं, क्योंकि अब मैं भी इस कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व हूँ तो अब मैं मोनेटाइज ऑन करूँगा और लड़ूँगा आप लोगों के लिए। अरे भैया, वो पहले से फिक्स करके बैठे हुए थे कि उनको केस लड़ना है इनके साथ। आप लोग को नहीं पता ही, बहुत पहले से उनको बस मौका चाहिए था कुछ बोलने का कि बोल दें, मैं भी लड़ूँगा केस, क्योंकि पता नहीं क्यों लड़ना चाहते हैं। उनका मन है अंदर से लड़ने का केस। एक उनका है कि अच्छाई के लिए भी लड़ रहे हैं, लेकिन साइड में कुछ और भी है। तो सब कुछ सही है, वो सब कुछ हर चीज़ सही है, एम एल एम फैक्स और ये सब जितनी भी चीज़ें हो रही हैं, फ्रॉडरी हो रही, फ्रॉडलेंट्स हो रहे हैं, सब ठीक है, वो सब लड़ रहे हैं, अच्छी चीज़ है, लोग कुछ कह नहीं पा रहे। लेकिन भैया यही सिर्फ नहीं है, याद रखना ये चीज़, साइड में कुछ और भी है। और एक तो और भी मेरे बात दिमाग में आई थी कि लास्ट टाइम तो मैं हार गया प्रखर से, है ना, लास्ट टाइम तो मैं इतना परेशान हुआ और इतनी सारी स्ट्रगल देखी मैंने, और मैंने उसका झंडे वाली बात अपने डाल दी, spirtuality वाले चैनल से मैंने उसकी बुराई करना चालू कर दिया, इतना कुछ मैंने कर दिया उसके लिए, उसमें उनको रिग्रेट था अंदर से। अब मुझे कोई राइट करना है, उसमें हंड्रेड परसेंट मैं ही राइट हूँ। तो ये पता नहीं क्या चक्कर चल रहा है इनका, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा इनका चक्कर, चक्कर क्या है। या तो ये डिप्रेशन के भाई चार साल से तुम दवा खा रहे हो, तो एक बात आप ये बताओ, डॉक्टरी क्या कहती है, मेडिकल क्या कहता है? मेडिकल ये कहता है कि जो जड़ है उसको सही कर लो तो अपने आप जो है सिम्टम जो है लक्षण सही हो जाएँगे। तो भाई पेट की पेट की दिक्कत थी तो पेट की आप वो इलाज करवाते तो सही हो जाता, लेकिन भाई आप तो क्लिनिकल डिप्रेशन यानी एंटी डिप्रेसेंट्स क्यों खा रहे हो आप? अगर सब कुछ गट से ही इश्यूज थे तो गट का इलाज करा के हो जाता। गट का क्या इशू हो सकता है कि मैंने थोड़ा खाना ज़्यादा खा लिया था, इस वजह से मेरा वेट बढ़ गया था तो मैं डिप्रेशन में चला गया। एक्चुअली मैं आपको बता रहा हूँ चक्कर क्या है। चक्कर ये है कि कुंडलिनी के टाइम इनका टाइम बढ़िया चला, फिर ये कुंडलिनी करके वापस आए तो वहाँ पे इनके मूड स्विंग्स होते थे, सब कुछ होता था, बढ़िया था। उसके बाद इन्होंने साउंड ऑफ साइलेंस भी उसी वक्त डिस्कवर कर दी थी, करना स्टार्ट कर दिया। और ये law of probability versus law of meditation उनका सेशन था, उसमें इन्होंने अपना सब कुछ सही रखा और वहाँ तक सही था। फिर पता नहीं क्या हो गया 2020 के बाद कि इनको साधना के पहले बोलते थे ज्ञान से नियंत्रित होता है, फिर कहते थे पहले पहले बोलते साधना, फिर साधना हटा दी, कहते हैं अब ज्ञान से होता है, फिर ज्ञान भी हटा दिया, फिर कह रहे हैं आत्मज्ञान से होता है, फिर कह रहे हैं आत्मज्ञान से भी कुछ नहीं होता और कुछ होता ही नहीं, spirtuality बंदे कर दिया। एक और सबसे बड़ी चीज, वीडियो क्यों नहीं आ रहा spirtuality पे? Why video is not coming on spirituality channel?
बता दो, कोई बता दो, समझ जाओ फोकस कहाँ पे। होप आपको समझ में आया हो। Thank you, take care.